हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, जय सो जोहार, नमस्कार और आदाब, सत श्री अकाल। और आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ और आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत करती हूँ। और ठंडा सीज़न चल रहा है, ये तो दिसंबर आज एक तारीख है और ठंडा बहुत बढ़ भी गया है, बहुत ठंड है। तो स्किन के लिए हम लोगों को क्या लगाना है क्या नहीं थोड़ा समझ में नहीं आता है कभी-कभी। और मैं क्या लगाती हूँ अपना स्किन पे मैं उसको आप लोगों को दिखाऊंगी। कुछ कुछ चीज़ मेरा थोड़ा ख़त्म हो गया है तो शायद उसको मैं आप लोगों को नहीं दिखा पाऊंगी, और कुछ जो है फिलहाल जो यूज़ कर रही हूँ उसको मैं आप लोगों को दिखा दूंगी। और क्या क्या मैं लगाती हूँ उसको मैं अभी दिखा रही हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, मेरे साथ बने रहिए। फ्रेंड्स, मैं आप सबको मेरा स्किन एंड हेयर दोनों केयर का जो प्रोडक्ट सब है उसी को मैं दिखा रही हूँ। और स्टार्टिंग करती हूँ मैं पहले स्किन का, ठीक है। ये है मेरा फेस वॉश, मामा अर्थ का टी फ्री फेस वॉश, बहुत अच्छा है। एक्ने पिंपल्स के लिए मेरा निकला भी था बहुत, वो ठीक हो गया है। और ये वाला बॉडी लोशन है, इसका और एक आता है पर उसमें विटामिन सी नहीं रहता है, और विटामिन सी जहाँ है मेरे को प्रोडक्ट बहुत पसंद है, इसलिए मैं इसी को यूज़ करती हूँ। और ये जो है ये है मेरा मॉइस्चराइज़र। इसको मैं मॉइस्चराइज़र सुबह और शाम को बाहर जाने से भी लगा सकते हैं। मैं इसको नहा के आती हूँ फेस वॉश करने के बाद, ये फेस वॉश है, फेस वॉश करने के बाद मैं इसको मॉइस्चराइज़र लगा लेती हूँ। पर लगाने से पहले यहाँ पे देखिए ये है क्लींजर जैसे काम करता है, इसको क्लीन कर देंगे अच्छा से। इसको क्लीन करने के बाद में ये वाला जो है इसको लगा सकते हैं, ये है मॉइस्चराइज़र। उसके बाद में यहाँ पे जो है ये है सनस्क्रीन, सनब्लॉक। मतलब कि जब ठंडा साइड में भी हम लोग जब बाहर जाते हैं धूप में दोपहर को, तो भी आप जाके मतलब जाने के टाइम में लगा के जा सकते हैं, आप फिर इसको धूप के टाइम में भी लगा सकते हैं, मैं ठंडा में भी लगाती हूँ। और ये हो गया मेरा आप लोगों का स्किन डे का। और ये है हमारा स्किन का नाइट के लिए। पिंपल सब ज़्यादा हो जाता है तो रात को इसको आप कॉटन में लगा सकते हैं, फेस वॉश करने के बाद इसको लगाइएगा, ठीक है। इसको रात को लगा के ओवरनाइट छोड़ दीजिएगा लगा के फ्रेंड्स, ठीक है। और इसके बाद अभी मैं जा रही हूँ हम लोगों का हेयर के लिए। ये है मेरा शैम्पू, ये नीम और तुलसी मिक्स शैम्पू है, हर्बल है, बहुत अच्छा, कुछ भी मिक्सिंग नहीं है, हर्बल ही है। और ये है हम लोग का कॉस्टर ऑयल तेल। इसको आप नारियल तेल के साथ मिक्स करके लगाइए या फिर कोई भी तेल, आप लोग जैसे कोई भी तेल यूज कर रहे हैं घर में उसके साथ इसको थोड़ा मिक्स करके थोड़ा सा अच्छा से हेयर में लगा के मसाज कीजिए। और जब हेयर वॉश करेंगे तो अभी डैंड्रफ नहीं होगा बोल के मैं इसको लगा रही हूँ, क्योंकि ये एंटी डैंड्रफ है, यहाँ पर लिखा हुआ भी है देखिए। और नीम बहुत अच्छा होता है और तुलसी भी बहुत अच्छा है, तो नीम और तुलसी का मिक्स ये शैम्पू है, ठीक है। आप इस पे हेयर जब ऑयलिंग करेंगे उस टाइम लगा दीजिए नारियल तेल के साथ, या जो तेल आप यूज करें उसके साथ। ये कस्टर्ड ऑयल है, देख सकते हैं।
और ये शैम्पू लगा देंगे। लगाने के बाद में हेयर वॉश ख़त्म करने के बाद में ये है मेरा सीरम। ये भी बहुत अच्छा सीरम है। इसको आप लगाने से चिक चिक नहीं होता है और इसको लगाने से मेरे को मतलब जो हेयर है स्मूथ लगता है और सिल्की भी लगता है, बहुत अच्छा लगता है मतलब बाल मेरा। तो ये हो गया मेरा दिखा दी। उसके बाद में आप ये सबको मतलब कि ये मॉइस्चराइजर लगा के, ये सनस्क्रीन लगाने के बाद में आप कोई भी पाउडर लगा सकते हैं। मैं तो वाइट टोन पाउडर लगाती हूँ, तो आप कोई भी पाउडर लगा सकते हैं। और अगर आपके पास अगर ये vitamin C body lotion Mamaearth का नहीं है तो आप इसको भी लगा सकते हैं। बटोली का जो एक प्रोडक्ट है, मतलब ये एक ऑलिव तेल है फ्रेंड्स, आप इसको भी लगाइए। मैं भी इस नहाने के बाद इसको लगा देती हूँ, नहीं तो इसको, दोनों में से कोई भी एक चीज़ लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और और ये एक मैं लाई थी पार्लर से, ये बहुत अच्छा है, लिपस्टिक जैसे ही है पर लिपस्टिक नहीं है, कलर थोड़ा सा होता है पर ये लिप को ब्लैक नहीं करता है, ये भी बहुत अच्छा है। और जैसे मैं बोली इसको और इसको, ये दोनों को लगाने के लिए हम लोग को कॉटन चाहिए, तो हमें कॉटन भी थोड़ा सा रख दी हूँ और कॉटन भी यूज़ करके लगा सकते हैं। और अगर आपको ऐसा मतलब ऐसे नहीं लगाना है तो आप बेबी लिप्स भी लगा सकते हैं, बेबी बाम। मैं आपको मेरा सब चीज़ दिखा दी फ्रेंड्स, हेयर का, स्किन का और ये रहा दोनों लिप का, ठीक है। और आप लोग क्या क्या यूज़ करते हैं मेरे को थोड़ा शेयर कीजिएगा, और मैं जो जो यूज़ करती हूँ आप सबको मैं वो चीज़ दिखा दी हूँ। अच्छा लगेगा तो मेरे जैसे आप भी कर दिए ये सबको और लगाइए। ज़्यादा प्राइस नहीं है सबका, कम प्राइस है, सब चीज़ कम कम प्राइस में ही मिल जाएगा, ठीक है ना। फिलहाल मैं अपना स्किन केयर बता दी हूँ और अभी मैं फिलहाल चलती हूँ फ्रेंड्स। आई होप आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। बाय बाय फ्रेंड्स। अच्छा लगे तो आप भी ज़रूर यूज़ कीजिएगा और मेरे को बताइएगा इसका लगाने के बाद में आपको कैसे फील हो रहा है। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा और न्यू है मेरे वीडियो पे तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Bye bye friends.